नमस्कार, जोहार। तो स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel student elite पर। और आज के क्लास में हम झारखंड जीके का जो मध्यकाल में झारखंड है ये टॉपिक, इससे रिलेटेड एमसीक्यू क्वेश्चन को लेकर के आए हैं। तो ध्यान से देखेंगे मध्यकाल में झारखंड, इसका आ, इसको मैंने डिटेल में एप्लीकेशन में जब लाइव क्लास चलता है तो उसमें पढ़ाया हूं इसके, और इसका एमसीक्यू क्वेश्चन आज करा रहा हूं यूट्यूब के माध्यम से। और इसमें आप देख लिए, देखिए क्या इससे रिलेटेड क्वेश्चन है। सवाल है, महामाया मंदिर का संबंध किस काल से है? तो महामाया मंदिर जो कहाँ स्थित है? गुमला में, हापामुनी गांव में स्थित है। गुमला के हापामुनी गांव में स्थित है ये महामाया मंदिर, याद रखेंगे। वही पूछता है कि हापामुनी में गांव में है महामाया मंदिर, ठीक है। इसका निर्माण कब हुआ था? तो याद रखेंगे इसका निर्माण 908 ईस्वी में इस मंदिर का निर्माण हुआ था। इस मंदिर का निर्माण करने वाला कौन था? किसने इस मंदिर का निर्माण करवाया? तो गजघंट राय जो थे उन्होंने इस मंदिर का निर्माण करवाया था। अब यहाँ पर सवाल है आपके सामने, इसका संबंध किस काल से है महामाया मंदिर का? तो उसका संबंध है पूर्व मध्यकाल से, उसी समय इस मंदिर का निर्माण करवाया गया था। आगे सवाल है, महामाया मंदिर किस स्थान पर स्थित है? देखिए यहाँ पर चार ऑप्शन है, राजरप्पा, हापामुनी गांव, सतगांव और इटखोरी। तो महामाया मंदिर जो है वो हापामुनी गांव में स्थित है। कौन सा जिला में? गुमला में। तो यहाँ पर जवाब क्या हो जाएगा? हापामुनी गांव में है। आगे सवाल है, हापामुनी गांव में स्थित महामाया मंदिर का निर्माण कराया गया था, यानी कि हापामुनी गांव में जो महामाया मंदिर है उसका निर्माण कब कराया गया था? वो ईस्वी दिया हुआ है, 708 ईस्वी, 908 ईस्वी, 808 ईस्वी, 1008 ईस्वी। तो अभी यहाँ मैंने पीछे जो सवाल था उसमें डिस्कस किया था और बताया था कि 908 ईस्वी में इसका निर्माण कराया गया था। तो इसका जवाब क्या हो जाएगा? 908 ईस्वी। चलिए याद रखेंगे, आप महामाया मंदिर जो है वो हापामुनी गांव में है, गुमला जिला में पड़ता है हापामुनी गांव, और 908 ईस्वी में गजघंट राय के द्वारा इस मंदिर का निर्माण करा गया था। आगे है, महामाया मंदिर के लिए प्रसिद्ध हापामुनी गांव राज्य के किस जिले में स्थित है? तो उसका जवाब क्या हो जाएगा? राज्य के गुमला जिला में स्थित है।
आगे सवाल है, हापा मुनि गांव में स्थित महामाया मंदिर का निर्माण किसने करा था? तो ये हो जाएगा गजघंट राय ने इसका निर्माण करवाया था। सी नंबर ऑप्शन हो जाएगा। चलिए ठीक है, आप भी क्या करें, अपना कॉपी निकाल करके आप भी इसको आ, इस सवाल का आप जवाब देते जाएं और अंत में आपका कितना क्वेश्चन राइट होता है उसका आप आ, मेरे कमेंट बॉक्स में लिखें और बताएं कि आपके कितना क्वेश्चन राइट और कितना रॉन्ग होता है। चलिए, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होंगे जो पहले से इस चैप्टर को पढ़े होंगे, वो हमको लगता है कि सौ में से सौ यानी हंड्रेड परसेंट सही करेंगे, मुझे उम्मीद है। और जो नहीं कर पा रहे हैं वो इस YouTube के माध्यम से आप उसको पढ़ें और आप भी आगे जब मैं फिर से इसको करवाऊंगा तो वहां पर आप सौ में से सौ हंड्रेड परसेंट मार्क्स लाने का प्रयास करें। चलिए, तो आगे जो सवाल है आपके सामने वो ये है, महामाया मंदिर का निर्माण किस वंश के शासक द्वारा कराया गया था? आनी तो किसने कराया था? गजघंट राय ने। कौन वंश का वो शासक था? तो नाग वंश का शासक गजघंट राय ने इस मंदिर का निर्माण कराया था। उसका संबंध किस काल से है? तो पूर्व मध्यकाल से, पूर्व मध्यकाल के समय इसका निर्माण कराया था, यानी कि 908 ईस्वी में इसका निर्माण हुआ था। हापा मुनि गांव के महामाया मंदिर में निम्न में से किसके द्वारा विष्णु की प्रतिमा स्थापित की गई थी? हापा मुनि जो गांव है वहां पर विष्णु की प्रतिमा स्थापित की गई थी, वो किया गया था सियानाथ के द्वारा। याद रखेंगे, सियानाथ के द्वारा विष्णु की प्रतिमा वहां पर स्थापित की गई थी। आगे है, महामाया मंदिर का प्रथम पुरोहित कौन था? देखिए यहाँ पर ऑप्शन है हरिनाथ, महंतनाथ, सियानाथ, देवनाथ। तो महामाया मंदिर का जो प्रथम पुरोहित था वो हरिनाथ हो जाएगा इसका जवाब। हरिनाथ महामाया मंदिर का प्रथम पुरोहित था। जो निर्माण करने वाला कौन था? गजघंट राय। गजघंट राय का नागवंश का शासक था गजघंट राय, उसने ही निर्माण करवाया था नौ सौ आठ ईस्वी में, और उसी का धार्मिक गुरु था ये हरिनाथ, जिसे वहां प्रथम पुजारी बनाया गया था। उस मंदिर का प्रथम पुजारी हरिनाथ। तो आगे सवाल की ओर बढ़ते हैं। सवाल है, गजघंट राय का धार्मिक गुरु था। गजघंट राय का धार्मिक गुरु कौन था? अभी मैंने यहाँ पे बताया आपको, गजघंट राय का धार्मिक गुरु सिया ए हरिनाथ था। हरिनाथ जो वहां का धार्मिक गुरु, गजघंट राय का धार्मिक गुरु था और प्रथम पुरोहित भी था। कहाँ का? महामाया मंदिर का। आगे सवाल है, गुमला में स्थित टांगीनाथ मंदिर का निर्माण किस काल में हुआ? तो गुमला में स्थित जो टांगीनाथ मंदिर है उसका भी निर्माण पूर्व मध्यकाल में ही हुआ है। चलिए याद रखेंगे, टांगीनाथ मंदिर झारखंड के गुमला जिला में है। आगे सवाल है, टांगीनाथ मंदिर का मंदिर झारखंड के किस जिले में स्थित है? तो टांगीनाथ मंदिर भी झारखंड के गुमला जिला में ही है।
चलिए ऐसे ही आप लोग जल्दी से आ, मतलब जो जानते होंगे, जो पढ़े हैं, वो इसी तरह से जल्दी से फटाफट सवाल का जवाब देते जाए और मेरे कमेंट बॉक्स में आप डालें कि कितना क्वेश्चन आपका सही हो रहा है। रजरप्पा में स्थित छिन्नमस्तिका शक्तिपीठ का संबंध निम्न में से किस काल से है? तो रजरप्पा में जो छिन्नमस्तिका शक्तिपीठ है उसका भी संबंध है पूर्व मध्यकाल से। चलिए कहां पर है छिन्नमस्तिका मंदिर शक्तिपीठ? ये रजरप्पा में है। रजरप्पा कहाँ पे, कौन से जिले में है? तो रामगढ़ जिला में रजरप्पा आता है। चलिए आगे सवाल है, अष्टभुजी छिन्नमस्तिका शक्तिपीठ निम्न में से किस स्थान पर अवस्थित है? तो वो कहां पर है? रजरप्पा में अवस्थित है। और यहाँ पर ऑप्शन दिया इटखोरी। इटखोरी में कौन सा मंदिर स्थित है? याद रखेंगे भद्रकाली मंदिर है। कहां पर? इटखोरी में। भद्रकाली मंदिर कहां पर? इटखोरी चतरा। इटखोरी जो कि चतरा जिला में पड़ता है। चलिए अब यहाँ पर हम लोग रजरप्पा मंदिर देखे थे, जो छिन्नमस्तिका मंदिर है, कहां पर है ये? छिन्नमस्तिका शक्तिपीठ के नाम से जानते हैं, जो रजरप्पा रामगढ़ में है। चलिए आगे सवाल की ओर बढ़ते हैं। रजरप्पा झारखंड राज्य के किस जिले में है? तो रजरप्पा झारखंड के रामगढ़ जिले में स्थित है। आगे सवाल है, मां भद्रकाली की मूर्ति का निर्माण झारखंड के लिए निम्न में से किस स्थान पर किया गया था? देखिए सवाल आ गया, मां भद्रकाली का मंदिर, तो मां भद्रकाली की जो मूर्ति है, मां भद्रकाली की मूर्ति वो कहां पर निर्माण कराया गया था? तो उसका निर्माण कराया गया था इटखोरी में, जो कि चतरा में है। वहीं पर मां भद्रकाली की मंदिर की मूर्ति स्थापित की गई थी। झारखंड के किस स्थान से पाल शासक महेंद्र पाल के शिलालेख प्राप्त हुए हैं? तो महेंद्र पाल के शिलालेख भी जो प्राप्त हुए हैं वो इटखोरी से हुए हैं, चत, इटखोरी चतरा से। आगे सवाल है, बख्तियार खिलजी ने झारखंड से होकर निम्न में से किस स्थान पर आक्रमण कर दिया था? तो बख्तियार खिलजी ने झारखंड से होकर निम्न में से किस स्थान पर, तो उन्होंने नादिया पर आक्रमण किया था, जो लक्ष्मण सेन का राजधानी था। नादिया बंगाल में पड़ता था, बंगाल क्षेत्र में पड़ता था नादिया, वहां पर बख्तियार खिलजी ने आक्रमण कर दिया था।
आगे है, इटखोरी में मां भद्रकाली की मूर्ति का निर्माण निम्न में से किस शासनकाल में किया गया था? देखिए यहाँ पर सवाल है, इटखोरी में मां भद्रकाली की मूर्ति का निर्माण निम्न में से किस शासन में किया गया था? चार ऑप्शन यहाँ पर इसके लिए आपको दिए हैं, पाल काल, मौर्य काल, गुप्त काल और शुंग काल। तो याद रखेंगे नागवंश के द्वारा किया गया था। कब किया गया था? आ, उसका महामाया मंदिर का निर्माण नागवंश के द्वारा कर, किया गया था पूर्व मध्यकाल में। लेकिन यहाँ सवाल है इटखोरी में मां भद्रकाली की मूर्ति, तो ये किया गया था पाल काल में। चलिए आगे सवाल है, बख्तियार खिलजी के नादिया आक्रमण के समय बंगाल में सेन वंश का कौन सा शासक शासन में था? तो अभी मैंने बताया कि लक्ष्मण सेन का राजधानी था, जो सेन वंश का शासक था। कहां पर? बंगाल क्षेत्र में, बंगाल क्षेत्र का ये शासक था जिसका राजधानी नादिया था। वहां पर बख्तियार खिलजी ने आक्रमण कर दिया था। तो वही पूछता है ना कि समय बंगाल में सेन वंश का शासक कौन था? जब नादिया में आक्रमण किया था किसने? बख्तियार खिलजी के द्वारा। बख्तियार खिलजी के द्वारा आक्रमण किया गया था नादिया पर, जो नादिया राजधानी था बंगाल का उस समय लक्ष्मण सेन वहां सेन वंश का शासक था। आगे सवाल है, बख्तियार खिलजी ने किस शताब्दी में झारखंड से होकर नादिया पर आक्रमण किया था? वो समय था तेरहवीं शताब्दी का। आगे सवाल है, अलाउद्दीन खिलजी ने अपने किस सेनापति को नागवंशी राजा पर विजय प्राप्त करने हेतु भेजा था? तो उन्होंने छज्जू मलिक को भेजा था अलाउद्दीन खिलजी ने सेनापति बना करके, क्या चीज करने के लिए? नागवंशी राजा पर विजय प्राप्त करने के लिए। आगे है, इल्तुतमिश तथा बलबन के समय झारखंड इनके प्रभाव से मुक्त था, क्योंकि यहाँ नागवंश के एक शक्तिशाली राजा का शासन था। वह राजा कौन था? तो वो राजा हरिकर्ण था, जिसके कारण से इल्तुतमिश तथा बलबन के समय में झारखंड मुक्त था इनके प्रभाव से, क्योंकि हरिकर्ण एक प्रभावशाली और शक्तिशाली राजा था। आगे सवाल है, अलाउद्दीन खिलजी का कौन सा सेनापति दक्षिण भारत पर विजय अभियान हेतु जाते समय झारखंड से गुजरा था? तो वो झारखंड से गुजरने वाला उसका जो सेनापति था वो था मालिक कफूर। आगे सवाल है, अलाउद्दीन खिलजी द्वारा कब अपने सेनापति छज्जू मलिक को झारखंड में नागवंशी राज्य पर विजय प्राप्त करने हेतु भेजा गया था? तो उसे तेरह सौ दस ईस्वी में छज्जू मलिक को भेजा था झारखंड पर विजय प्राप्त करने के लिए। और निम्न में से किस नागवंशी राजा ने अलाउद्दीन खिलजी की अधीनता स्वीकार कर ली थी? तो उसका जवाब हो जाएगा बेनुकर्ण। इन्होंने ही अलाउद्दीन खिलजी की अधीनता स्वीकार कर ली थी। और इसी के साथ यहाँ पर टॉप 25 क्वेश्चन जो इससे रिलेटेड थे उसका मैंने सोल्यूशन करवा दिया है। तो आप एक काम जरूर करेंगे, आप अपना कितना क्वेश्चन आपका राइट हुआ वो मेरे कमेंट बॉक्स में आप जरूर से जरूर लिख करके बताएंगे। और इसके लिए आप आ, क्या करें, आप मेरे पेज को आ, जो फेसबुक पेज है उसे आप सब्सक्राइब करें और लाइक करें, फॉलो करें। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.